फ्रेंड्स, क्या कभी आपने सोचा है कि सबमरीन्स के अंदर सामने आने वाली चीज़ को देखने के लिए इस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है? उस इंस्ट्रूमेंट को देखने की डायरेक्शन कुछ इस तरीके से होती है और नीचे वाले कुछ इस तरीके से देख रहे होते हैं। तो आखिर ये कैसे पॉसिबल होता है कि वो सामने वाली चीज़ को इतना क्लियरली देख पाते हैं? वेल, कई लोग कहेंगे कि इसके अंदर मिरर का यूज़ किया जाता है, यानी कि सामने वाली ऑब्जेक्ट में से आने वाली जो Light rays है वो एक मिरर से टकराती हैं और फिर टकराने के बाद रिफ्लेक्शन होकर के दूसरे मिरर में दिखाई देता है। लेकिन देखिए, दूर तक की चीज़ों के लिए ये चीज़ कारगर नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि हम लोग पहले स्पेरिकल मिरर्स पढ़ चुके हैं और मिरर्स पढ़ चुके हैं कि चीज़ जितना दूर होगी उतना ही छोटी दिखेगी। वेल, उसको क्लियर देखने के लिए हमें कुछ और टेक्निक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो आप कहेंगे लेंसेज का इस्तेमाल करना होगा। वेल, लेंसेज की बात अभी मैं नहीं करूँगा क्योंकि लेंसेज की कुछ अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि इस इंस्ट्रूमेंट में मेनली जो यूज़ किया जाता है वो यूज़ किया जाता है प्रिज्म का, और यही कारण है कि इसको पेरिस्कोप के नाम से जाना जाता है। टेलीस्कोप अलग होता है, माइक्रोस्कोप अलग होता है और ये पेरिस्कोप होता है। इसके अंदर होता ये है कि कोई भी Light ray, यानी कि वो किसी भी ऑब्जेक्ट में से आ रही हो, वो इस प्रिज्म में आती है और डेविएट होकर के दूसरे प्रिज्म में जाती है और फिर दोबारा डेविएट होकर के आंखों में जाती है। यानी कि बेसिकली एक प्रिज्म का जो काम होता है वो Light ray को डेविएट करना ही होता है। और न्यूटन एक्सपेरिमेंट के अंदर, न्यूटन प्रिज्म एक्सपेरिमेंट के अंदर भी यही पता चला था कि यही वो एक सबसे अच्छा इंस्ट्रूमेंट है जो कि किसी भी लाइट को अच्छी तरीके से डेविएट कर सकता है, और उसी के दौरान हमें डिस्पर्सन देखने को मिला था। हालांकि प्रिज्म में डिस्पर्सन हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन यहाँ पर हमें ये पता चला कि जो प्रिज्म है उसका मेनली जो काम होता है वो डेविएशन ऑफ लाइट होता है, राइट। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि किसी भी प्रिज्म में से Minimum Deviation of Light कितना हो सकता है, क्योंकि देखिए इसका डेविएशन वैसे कांस्टेंट नहीं है, क्योंकि अगर आप बात करें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म की, वो अलग-अलग हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि आप उसे कौन से मटेरियल, मतलब कौन से ग्लास से बना रहे हो। दूसरा, लाइट का इंसिडेंट एंगल पर डिपेंड करता है। तीसरा, angle of prism. Angle of prism से मेरा मतलब है कि हमें पता है प्रिज्म के दो प्लेन इंक्लाइन होते हैं और उनको कुछ इस तरीके से जोड़ के बनाया जाता है। तो यहाँ पर ये जो इन दोनों के बीच में जो एंगल बनता है वो एंगल ऑफ प्रिज्म है। अब मान लीजिए कि आप एक बड़ा प्रिज्म बना रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि इसका जो एंगल होगा वो भी बड़ा होगा, तो जो हमारा डेविएशन है वो भी बड़ा हो जाएगा। इसलिए जो deviation of light in prism होता है वो कभी कांस्टेंट नहीं होता है। इसलिए आज हमें ये पता करना है मिनिमम, कम से कम कितना डेविएशन हो सकता है किसी भी Light ray का एक प्रिज्म के अंदर, राइट। तो उसी चीज़ की कैलकुलेशन आज हम लोग करने वाले हैं थोड़ी सी ज्योमेट्रिकल मैथमेटिक्स की मदद से। थोड़ा सा लंबा है डेरिवेशन, लेकिन ध्यान से देखेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। चार पांच इक्वेशंस का है, ज़्यादा भी नहीं है, ठीक है। सो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक प्रिज्म कंसिडर करेंगे। आपके सामने कुछ इस तरीके से है, जिसका जो प्रिज्म का एंगल है वो कुछ इस तरीके से है, और मानेंगे कि यहाँ से एक Light ray आ रही है जो कि आई, अ, इंसिडेंस एंगल बनाएगी यहाँ पर, ठीक है, यहाँ जाकर के टकराएगी और इसका नॉर्मल कुछ इस तरीके से बनेगा। अब यहाँ पे नॉर्मल इस तरीके से क्यों बना है, ऐसे क्यों नहीं बना, सीधा क्यों नहीं बना, क्यों? क्योंकि हमेशा जो नॉर्मल होता है वो सरफेस के परपेंडिकुलर ही बनता है। ये बात बता चुका हूँ, बहुत बेसिक है, कभी भूलना मत, ठीक है। तो यहाँ से जब ये अंदर जाएगी तो हमें पता है कि ये नॉर्मल की तरफ झुकेगी, राइट। नॉर्मल की तरफ ये झुकी तो कुछ इस तरीके से अंदर गई और दूसरे कोने पे जब ये टकराएगी तो फिर से नॉर्मल बनेगा और बाहर की तरफ जो है बाहर निकल जाएगी, राइट। तो यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होगा वो आई बनेगा, यहाँ पे एंगल ऑफ refraction होगा, फर्स्ट एंगल ऑफ refraction वो आर वन बनेगा, यहाँ पे सेकंड एंगल ऑफ refraction जो है आपका are to बन रहा है, और यहाँ से जहाँ से ये लाइट बाहर निकल रही है यहाँ पे हम लिखेंगे ई, यानी कि एंगल ऑफ इमरजेंस, बाहर निकलने का एंगल, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है कि जो Light ray आई थी मैं क्या करता हूँ उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा देता हूँ, यानी कि इसका जो रियल पाथ होना था वो ये होना था, एक्चुअल पाथ, लेकिन वो डेविएट हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से ये आगे बढ़ गई और ये, ये जो इमर्ज हुई है यानी कि बाहर निकली है जो हमारी लाइट, इसको भी मैं पीछे बढ़ाऊंगा तो यहाँ पर जाकर के कहीं मिलेगी, तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट बना। तो यहाँ पे हमें एंगल मिल जाता है एंगल ऑफ डेविएशन डेल्टा, ठीक है। इस पॉइंट को टी नाम दे दिया है, ठीक है। और यहाँ पर जहाँ पर ये दोनों के दोनों नॉर्मल मिल रहे हैं इस पॉइंट को एल नाम दे दिया है, ठीक है। और ऊपर वाला जो एंगल है वो आपका प्रिज्म एंगल है, यानी कि prism angle, angle of deviation, incident angle, refracted angles जो तो कि दो हैं आर वन are to और ई यानी कि एंगल ऑफ इमरजेंस आ गया। और मैं आपको बता दूं कि इसका जो refractiveindex है वो म्यू टू लिखा है मैंने, या फिर एन टू भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये जो बाहर एयर है इसका एन वन लिख देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई, ये सारी की सारी चीज़ें। इस प्रिज्म का जो हम लोगों ने ए बी सी नाम दिया है, इस Light ray को पी क्यू आर एस नाम दिया है। अब देखिए हमें करना ये है कि prism angle A, angle of deviation delta और हमारा refractiveindex एन टू, इनके बीच में हमें एक रिलेशन निकालना है। क्यों? क्योंकि एंगल ऑफ डेविएशन जो है वो डिपेंड करता है एंगल ऑफ प्रिज्म और हमारे refractiveindex के ऊपर। तो इन तीनों के बीच में ही कोई ना कोई, अ, रिलेशन निकलेगा, तभी हमें पता चलेगा कि हमारा जो एंगल ऑफ डेविएशन है मिनिमम वो कितना हो सकता है, राइट। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ज्योमेट्री से इस ए एंगल और इस आर वन और are to के बीच में एक रिलेशन निकालना पड़ेगा, राइट। वो हम लोग करेंगे ज्योमेट्री की मदद से। अब वो कैसे होगा, देखिए मैंने यहाँ पर एक क्वाड्रिलेटरल यानी कि क्वाड्रिलेटरल जो है मैंने कंसिडर कर लिया, वो क्वाड्रिलेटरल होगा ए क्यू एल आर, ठीक है। अब क्वाड्रिलेटरल की एक कंडीशन होती है कि सभी के सभी जो एंगल्स होते हैं वो 360 डिग्री के बराबर होंगे, राइट। यानी कि यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ angle A plus angle Q plus angle L plus angle R is equals to में 360 डिग्री, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है साहब। ये एंगल ए का ए तो है ही, इसको ए लिख देते हैं, क्यों? क्योंकि ये तो फिक्स है ही, हमें पता है, ए, प्रिज्म का जो एंगल है वो ए है, राइट। यहाँ पे जो एंगल क्यू होगा वो क्या होगा बताइए, वो 90 डिग्री होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे नॉर्मल बना हुआ है, तो यहाँ पे 90 डिग्री प्लस एंगल एल पता नहीं है, अननोन है, ठीक है, छोड़ दीजिए एंगल का एल। और यहाँ पर जो आर होगा वो कितना होगा, वो 90 डिग्री होगा, is equals to में 360 डिग्री, यानी कि A plus angle L is equals to में 180 डिग्री। ये होगी इक्वेशन नंबर 1, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हम लोगों ने एक क्वाड्रिलेटरल लिया और कुछ इस तरीके से इक्वेशन नंबर 1 बनाई, ठीक है साहब। अब यहाँ पर हमें करना क्या है कि इस आर वन, are to और एल के बीच में एक रिलेशन निकालना पड़ेगा।
जिससे कि हम लोग इसको, इस पहली इक्वेशन को आराम से रिजोल्व कर सकें। तो इस आर वन, are to और एल के बीच में हम लोग कैसे निकाल सकते हैं रिलेशन? ऑब्वियसली बात है नीचा वाला, नीचे वाला हमारा जो ट्रायंगल है इसको ही हमें कंसिडर करना पड़ेगा। तो ट्रायंगल होगा ट्रायंगल क्यू एल आर, ठीक है। हमें पता है कि यहाँ पर दो एंगल हमें दे रखे हैं, R one R two plus L is equals to में क्या होगा, वन एटी डिग्री होगा, राइट। तो इस तरीके से इक्वेशन नंबर टू निकली। इन दोनों ही इक्वेशंस को जब हम लोग कंपेयर करेंगे कि आप देख सकते हैं कि राइट साइड यानी कि one eighty degree one eighty degree बराबर है, तो हम इन दोनों को बराबर रख सकते हैं। तो रख दीजिए बराबर। तो बराबर रखने पर A plus angle L is equals to में R one plus R two plus angle L. तब यहाँ पे क्या कैंसिल आउट हो रहा है, एंगल एल कैंसिल आउट हो रहा है, तो यहाँ पर ए इज इक्वल्स टू में R one plus R two. यानी कि आपको क्या समझ में आया, प्रिज्म में देखिए ये एंगल ए यानी कि जो प्रिज्म का जो एंगल है वो दोनों ही रिफ्रैक्टेड एंगल्स के एडिशन के बराबर होगा। तो ये इक्वेशन नंबर थ्री हमारे सामने निकल के आ गई, ठीक है। अब देखिए मुझे क्या करना है। अब मुझे करना ये है कि इस एंगल ऑफ डेविएशन को रिफ्रैक्टेड एंगल्स, इंसिडेंट एंगल्स और इमरजेंस एंगल्स, इन सबसे क्या है रिलेट करना पड़ेगा, जिससे कि मैं इस एंगल ऑफ डेविएशन को इस एंगल ऑफ प्रिज्म से इंटर रिलेट कर सकूं। क्यों? क्योंकि देखिए हमें पता है ये जो एंगल ऑफ प्रिज्म जो है वो ऑलरेडी रिलेटेड है इन रिफ्रैक्टेड एंगल से। तो अब अगर मैं क्या करूं कि इस एंगल ऑफ डेविएशन को रिफ्रैक्टेड एंगल से रिलेट कर दूं तो मैं आपस में इन दोनों को भी तो रिलेट कर सकता हूं, और यही तो मेरा मेन टास्क है, राइट। तो इसलिए मुझे एक और ट्रायंगल कंसिडर करना पड़ेगा और वो ट्रायंगल होगा ट्रायंगल क्यू टी आर। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दे रखा है हमारा एंगल ऑफ डेविएशन जो कि एक एक्सटर्नल एंगल है, राइट। एक ट्रायंगल के बाहर का एंगल है। इस एक्सटर्नल एंगल के अंदर क्या करना पड़ेगा, कोई दो एंगल्स जोड़ने पड़ेंगे, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। अब इस वाले एंगल की वैल्यू क्या होगी, ज़रा गौर से समझ के देखिए। ये बाहर जो एंगल है और ये पूरा जो एंगल है ये अपोजिट है, ये एंगल आर वन है, इसलिए इस एंगल की value I minus R one हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, हो जाएगी ना। इसी तरीके से इसकी वैल्यू क्या होगी, ई माइनस are to, क्योंकि ये जो है अपोजिट एंगल है, यानी कि इसका पूरे के वैल्यू आई है, इसकी पूरी की वैल्यू ई है, इसलिए मैंने क्या किया आई माइनस आर वन और ई माइनस are to कर दिया, यानी कि डेल्टा इज इक्वल्स टू में I minus R one plus E minus R two. ठीक है, इतनी बात हमें समझ में आ गई। इसको थोड़ा सा खोल देते हैं, आई और ई को जोड़ देते हैं, यानी कि डेल्टा इज इक्वल्स टू में I plus E minus R one minus R two. यहाँ से माइनस को कॉमन ले लेते हैं, यानी कि डेल्टा इज इक्वल्स टू में I plus E minus R one plus R two. हमें पता है कि आर वन are to क्या होता है, R one plus R two क्या होता है, वो ए होता है। तो डेल्टा इज इक्वल्स टू में आई प्लस ई माइनस का ए, और ये बन जाती है इक्वेशन नंबर फोर। यानी कि ये जो है एक, एक इंटर रिलेशन बन गया एंगल ऑफ डेविएशन और एंगल ऑफ प्रिज्म के अंदर, इसकी हमें ज़रूरत है, राइट। अब देखिए ये तो चीज़ हमें समझ में आ गई कि एंगल ऑफ डेविएशन का थोड़ा सा हम लोगों ने जान लिया। अब मिनिमम डेविएशन की हम लोग बात कर रहे हैं, यानी कि जो डेल्टा है वो मिनिमम होना चाहिए, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो एंगल ऑफ इमरजेंस के बराबर होगा कि नहीं होगा?
देखिए ये एक एक्चुअली थ्योरम है जिसमें क्या होता है कि जब डेविएशन सब बहुत कम होता है, मिनिमम होता है, तो उस वक्त क्या होता है कि जो Light ray पड़ती है प्रिज्म के ऊपर तो उसका जो इंसिडेंस एंगल होता है वो एंगल ऑफ इमरजेंस के बराबर होता है, यानी कि लाइट जब बाहर निकलेगी उतने ही एंगल से बाहर निकलेगी जब डेविएशन मिनिमम होगा, राइट। ये थ्योरम कभी और किसी कभी और बात करेंगे इसके बारे में। तो यानी कि I is equals to में ई, ठीक है। तो अब यहाँ पे I is equals to में ई है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसके जो रिफ्रैक्टेड एंगल है वो भी बराबर हो गए होंगे, जो अंदर आर वन और are to दे रखे हैं वो भी बराबर हो गए होंगे, यानी कि R one is equals to में are to और इस पूरे को आर भी लिखा जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे कि जहाँ पर आर वन are to लिखा हुआ है अब तक जिन इक्वेशंस के अंदर, वहाँ पर आर को सब्स्टिट्यूट करेंगे जिससे कि इक्वेशंस और ज़्यादा रिजॉल्व हो सके। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लिख देते हैं। हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री उठा ली पहले। इक्वेशन नंबर थ्री में क्या है, R one plus R two दे रखा है, तो यहाँ पे हम लोग आर लिख देंगे, ठीक है, दोनों की जगह पे। तो यानी कि ए is equals to में टू are हो सकता है, और यहाँ पर एंगल आर यानी कि रिफ्रैक्टेड एंगल की वैल्यू निकलेगी आर इक्वल्स टू में ए बाई टू, जो कि इक्वेशन नंबर फाइव निकलेगी। अब हमें पता है कि आर की वैल्यू हम लोगों ने निकाल ली है, तो आई की वैल्यू भी हमें निकाल ली है, वो निकलेगी इक्वेशन नंबर फोर से। इक्वेशन नंबर फोर में क्या है, I plus E minus A दे रखा है, इसकी जगह पे आई रख देता हूँ, यानी कि डेल्टा is equals में टू आई माइनस ए हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है आई और ई की वैल्यू बराबर है, ठीक है। और हमें निकालनी है वैल्यू आई की, तो I is equals to में delta minimum plus A upon में टू हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे पहले हम लोगों ने आर की वैल्यू निकाल ली, यहाँ पे हम लोगों ने आई की वैल्यू निकाल ली, हमारे पास दोनों एंगल आ गए। अब इन दोनों एंगल्स के अंदर अगर आप ढंग से देख पा रहे हो तो यहाँ पे आपका angle of deviation delta, angle of prism A, ये रिलेशन के अंदर आ चुके हैं। और आखिरी चीज़ हमारी क्या थी, refractiveindex थी। अब मुझे एक बात बताइए, आपके पास आई की वैल्यू है, आर की वैल्यू है, ठीक है, उन दोनों के अंदर एंगल ऑफ डेविएशन और एंगल ऑफ प्रिज्म का रिलेशन बैठा हुआ है। और अब आप इसके अंदर एक और रिलेशन बिठाना चाहते हैं, वो है refractiveindex का, मतलब इसको इससे जोड़ना चाहते हैं, तो आप लोग कैसे जोड़ेंगे ज़रा सोच के बताइए। वीडियो को पॉज कीजिए और ज़रा सोचिए। तो बहुत सिंपल है, आई और आर की वैल्यू है तो हम लोग इसके अंदर स्नेल्स लॉ लगा देंगे। और स्नेल्स लॉ क्या होता है, N two one is equals to में साइन आई अपॉन में साइन are, जहाँ पे एन टू वन जो है वो refractiveindex है प्रिज्म का विद रेस्पेक्ट टू एयर, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप वैल्यू रखोगे तो N two one is equals to में साइन डेल्टा एम यानी कि delta minimum plus A upon में टू अपॉन में साइन ए अपॉन में टू, यानी कि ये जो है एक रिलेशन है जहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका refractiveindex भी आ गया, एंगल ऑफ प्रिज्म भी आ गया और एंगल ऑफ डेविएशन भी आ गया। इस तरीके से आप एंगल ऑफ डेविएशन की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो इस तरफ ले आइए, मतलब इसको थोड़ा सा रिजॉल्व करके मैथमेटिकली आप आराम से वैल्यू निकाल सकते हैं। तो इस फॉर्मूला से हमें एक चीज़ और समझ में आती है कि हमारा जो एंगल ऑफ डेविएशन है वो डिपेंड करता है एक तो refractiveindex यानी कि मटेरियल के ऊपर, दूसरा आपका एंगल ऑफ प्रिज्म के ऊपर, और तीसरा वैसे एक इंसिडेंस एंगल के ऊपर भी करता है, वो आप लोगों ने बीच में फॉर्मूलेज देख ही ली। तो अब यानी कि अगर पेरिस्कोप यानी कि सबमरीन के अंदर अगर किसी को कोई चीज़ बहुत दूर तक देखनी पड़ेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि ये परपेंडिकुलर होता है, तो उसका एक फिक्स डेविएशन होता है, ठीक है। डेविएशन के लिए वो लोग क्या करते हैं कि लाइट को ऐ-, ऐसे फिट करते हैं हमारे प्रिज्म को कि लाइट उसके ऊपर जब पड़े तो 90 डिग्री में डेविएशन हो और वो आसानी से सामने वाली चीज़ को देख सके। तो सिंपली एक प्रिज्म ने हमें क्या दिया, एक प्रिज्म ने हमें लाइट को डेविएट करना सिखाया। अब ये था मिनिमम। अब जैसे जैसे एंगल बड़ा हो गया, यहाँ पे ए के बढ़ने का मतलब क्या है, मतलब प्रिज्म का बड़ा होता जाना। प्रिज्म का बड़ा हो जाने का मतलब क्या होता है कि इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो ट्रायंगल है वो बड़ा हो गया है, तो ये एंगल जो है बड़ा होता जा रहा है। बड़ा प्रिज्म, ज़्यादा इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, इसलिए ज़्यादा डेविएशन। इसी तरीके से ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले ग्लास से जब आप प्रिज्म बनाएंगे तो आपको ज़्यादा डेविएशन देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये हो जाता है minimum deviation in a prism. आपको समझ में आया होगा, I hope आपको वीडियो हेल्पफुल साबित रही होगी। इसके बाद भी अगर आपको कोई क्वेरी आती है, कोई परेशानी आती है, फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन के ज़रिए बताइए। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही।